14 किलो चांदी बरामद की गई है, कार से ये चांदी बरामद की गई है और 6 लाख की नए चांदी के आभूशन बरामद हुए है एक आरूपिक रफ्तार किया गया है पर्ताल पुलिस कर रही है राइगर से सत्यजीत हमारे साथ जुड़े हुए है सत्यजीत पूरा मामला 11 किलो चांदी बरामद हुए है चांदी काभूशन बरामद हुए जब पूस्तार की गई है उसकाभूशन के बारे में तो वो किसी परायों की दस्तावेश देज नहीं कर पाया तो तदकाल पुलिस ने आरूपि को पकड़ लिया है और चांदी काभूशन को जब्त कर लिया है चली बहुत-बहुत धन्यवाद सत्यजीत इस तमाम जानकारी के लिए इधर महासमंद में 22 लाख की चांदी बरामद की गई है और उसी दोरान ये जब्त कर ली गई सोमनाथ हमारे सायोगी महासमंद से इस फक्त हमारे साथ जुड़े हुए सोमनाथ 22 लाख की चांदी बरामद पूरी जानकारी विस्तार से जी बिल्कुल सिंगोरा पुलीस और साइबर सेल ने वाहन चेकिंग के दोरान 22 लाख 30,000 रुपए के 23 किलो चांदी और 80 ग्राम सोने के आब हुसन को जब तक किया है इस दोरान पुलीस ने दो लोगों को हिरासत मिलिया है और पुलीस ने दोनों की लोगों को इको इस्पोर्ट कार से जो परिवहन कर रहे थे उसको रोका है यह परिवहन जो इको इस्पोर्ट कार है उसमें चेंबर बना कर ये कर रहे थे जिसे महासमुन पुलीस ने रहती खोल अंतर राज्य जांचनाका के पास जो है रोक कर तलासी ली वहां से इस चांदी और सोने को बरामत किया है और ये जो पूरा मामला है उसको अब आगे की जांच के लिए भरत सरकार की जांच एजन्सी को सौब दिया गया है चली बहुत बहुत धन्यवाद आपका सुमनात इस तमाम जानकारी के लिए अगली खबार राएपुर से जहां फर्जी I.E.S. गिरफ्तार किया गया है पुलिस ने इस फर्जी I.E.S. को गिरफ्तार किया है नाम है इसका मंजुनात धीरेंज्दर शास्त्री के कारिक्रम स्थल से इसे पकड़ा गया है ये कारेक्रम में घुसने की कोशिश कर रहा था और खुद को प्रशिक्षु आईएस ट्रेनी आईएस बता कर धंकी दे रहा था गिरफ़तार करके है दंतेवारा में IED ब्लास्ट के आरूपी की मौत हो गई है पुलिस सिरास्त में इसकी मौत हुई है अरनपुर IED ब्लास्ट का या रूपी था अरनपुर के पेड़का गाउं का रहने वाला था तबित खराब होने के बाद इससे अस्पिताल ले जाया गया लेकिन जान नहीं बसकी इलाज के दौरान इसका नाम है पोदिया मडावी इसकी जान चली गए जांजगीर चांपा शहर के रहायशी अलाकों में धढलने से अवैद रूप से गैस की रिफिलिंग की जा रही है जांजगीर जिला मुख्यालय पर कचहरी चौक और इंडियन गैस C.HC सेंटर और निताजी चौक पर गैस के कारेले में गैस सिलेंडर की बिक्री की जा रही है कारड सुझ मिलता है एक हजार में बहुत मुस्किल से मिलता है लाइन लगाना पड़ता है लेकिन जो एजनसी वाले हैं उसी गेस को ब्लेक में 12-1300 रुपें बेच रहा हैं जो जगाए आपिस खोल रखे हैं दो जगाए धरले से बेच रहे हैं ब्लेक में हम काड़ वाले को बहुत विसकी से मिलता है हम चाहते हैं प्रसासन से कि इस प्रकार की काला बजारी को बंद क की स्कुर्ण का गाड़ी के टेंक हमेशा खड़ी रहती है और इसमें लगब बंद को हमेशा और यहां कश्टमर को दिया जाता है हम दिखा सकते हैं यहां साथ सिलेंडर की परमिसन होती है यहां एक अगनी समन जंत्र भी है जो सुरक्षा को लेकर फुक्ता इंतिजाम के लिए परियाब तो नहीं है यहां किसी तरह के अकास्मिक घटना घटती है तो वो फिर भा इस पर जो नियम मेरी कारवाई है उसको करें पैलास के सब नियुजटी जानगीर जाब जगदलपुर पुलिस ने सौ बुरी अवैद धान जब्त किया है इसे बिचौली ओडिशा से ला रहे थे जगदलपुर में खरीदी केंदर पर इसे खपानी की तैयरी थी ओडिशा बॉर्डर पर तैनात पुलिस की टीम को यह काम्यावी मिली अब तक जगदलपुर जिले में 890 क्विंटल अवैद धान जब्त की जा चुकी है इसे खरीदी केंदरों पर खपाने के लिए पडोसी राज्य से लाया जा रहा है लोगसभा चुनाओं का समय जैसे जैसे करीब आ रहा है पार्टी अपनी तैयारियां कर रही है हाल ही में बीजेपी ने बस्तर लोगसभा के लिए बड़ी बैठक की इस बैठक में पार्टी के पदाधिकारी मौजूद रहे बैठक को लेकर संयोजक श्रीनवास राओ मद्दी ने कहा कि जनता का आश्रवाद साथ है विधान सभा में जीते अब लोगसभा भी जीतेंगे लोगसभा जितने हैं एक लाट पृतिसाथ तो ये थे अजया संद्रकार जी जिनका कहना है कि बस्तर में जीत तब पृतिसाथ है निजुद एट्टिन के लिए कॉंड़ागाउं से बेवेख शुआ और अधर डेपिटी सियम अरुन साओ का बड़ा बयान सामने आया है फरवरी में प्रत्याशियों की सूची आ जाएगी लोगसभा उम्मीदवारों की लिस्ट आ जाएगी पहली लिस्ट फरवरी में आने की उम्मीद है ये कहना है डेपिटी सियम अरुन साओ का राश्ट् सबचनाव में प्रयोग किये गए कि जो टिक्टों का बटवारा है वो जल्दी कर दिया जाएगा ठीक वैसे ही अब लोगसभा में भी जल्द पहली सुची जारी कर दी जाएगे लोगसभा के प्रभारी साप्रभारियों के नुक्ति हो गई है और उसके लिए बैठ़के प्रारंब हो गई है तो निश्ची दुर्प्ट से भारती जनता पर्टी छत्तिरगड के 11 के 11 लोगसभा सीट जितने के तैयारी में पूरी ताकर से जूटी है देखे हमेशा भारती जन्ता पार्टी नए लोगों को हमेशा से मौका देती रही है पर पार्टी जिजने योग गिया और सक्षम प्रत्रेश तो अभी तो इसके है तो कम लाएं तो तक्षम पड़ेगा इधार सेम विश्णदेव साय ने पीम मोधी को पत्र लिखा है चतीजगळ की तरफ से पीम का आभार जताया है पीम ने दरसल अपने संभूधन में चतीजगळ का जिक्र किया था माता शबरी की भक्ती का जिक्र किया था आयोध्या में प्रधान मंत्री ने शिवरी नरायन का जिक्र किया था C.M. साय ने पत्र लिखकर प्रधान मंत्री का अभार जताया है इधर, Deputy C.M. अरुण साव ने काए कि धर्मानतरण पर कानून बनाया जा सकता है सरकार धर्मांतरण रोकने के लिए हर वो कदम उठाएगी जो जरूरी है ताके प्रदेश में धर्मांतरण रोका जा सके और छतिरगड की डेमोग्राफी ना बदले और छतिरगड में जो हमारी संस्कृती सभ्यता है उस पर किसी तरह का वीपरीत प्रभाव ना पड़े इस नाते धर्मांतरण रोकने के लिए हर वो उपाए हमारी सरकार करेगी इधर भिलाई की महिलाओं ने प्रधान मंतरी मोधी को पत्र लिखा है और उन वेब सिरीज पर रोक लगाने की मांग की गई है जिसमें गालियां दी जाती है इसके लिए एक कड़ा कानून का प्रावधान हो कि कोई गाली देते हुए सुनाई दे गया तो उसके लिए कोई सजा का प्रावधान हो कि ये गालियों का बंद होना चिसके लिए सबस्यादा जरूरी है वेब सिरिस पर रोक लगना पहले भी कई विश्यों पर फिल्में शॉर्ट फिल्में वेब सिरिस बंदी है पंचायत और गुल्लक जैसी सिरिस क्यों इतनी हिट होती है मतलब असली जन्मानस अच्छी बातों को ही चाहता है खबर कोर्बा से यहां 67 शाले राजश्री बेजबॉल प्रतियोगिता का अगाज हुआ CSEB ग्राउंड में 2000 ओहन मार्च पास्ट के साथ ही बच्चों ने सांस्कृतिक कारेक्रमों की प्रस्पति भी दी इस प्रतियोगिता में देश भर के 14 राजजियों के 800 से ज़ादा खिलाडी और कोश चामिल हो रहे है इस मौके पर मंत्री लखनलाल देवांगर ने का कि यह गौरव की बात है राश्ट्री अस्तर की प्रतियोगिता की मेजबानी का मौका 36 गड़ के कौरवा को मिला है इसमें हमारे कई अन्य प्रदेश के बच्चे आहां पर खेलने के लिए पहुंचे है निश्चित तोर पर अलग-अलग प्रदेशों में अलग-अलग बोली भासा और एक साथ हमारे खेलाडी बैट कर बात चीत करेंगे उस प्रदेश का कल्चर के बारे में समझेंगे बात चीत को भी समझेंगे और आपसी भाई चारा प्रेम भी होगा उनका एक दूसरे सी मित्रता भी बढ़ेगी इधार जगदलपूर के बर्ड पार्क में ऐस्टेलिया के राश्ट्री पक्षी को देखेंगे लिए इस प्रदेश के बात चीत की गई है देखने के लिए लोगों की भीड उमड रही है M.U. M.U को देखने के लिए लोग पहुंच रहे है गोर्तलप है कि यहां के बर्ड पार्क में अस्टी प्रजातियों के पक्षी रखे गये है लेकिं ना ऐस्ट्री पक्षी लोगों के लिए आकरस्टन का केंद्र बना हुआ प्रजाती से जाड़ा है। दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट जो है नान फ्लाइंग बर्ड है। और इससे करीबन 25 जो स्वसायता समू के सदस्य हैं उनको साल भर के लिए रुजगार हम देने में सफल हो रहे हैं। आज पियम मोदी के कारकरम मन की बात के 109 एपिसूड का प्रसारण किया गया। इसमें प्रधान मंतरी ने 36 गड़ की तारीफ की। उन्होंने इस बार पदम संबान पाने वाले 36 गड़ की तीन हस्तियों का नाम लिया। उनके काम का दिक्र किया। इसके अलावा प्रधान मंतरी मोदी ने 36 गड़ में रेडियो पर प्रसारित होने वाले हमर हाथी हमर गोट इस कारकरम की भी खूब तारीफ की। रेडियो की ताकत कितना बढ़ला उला सकती हैं। इसकी एक अनूठी मिसाल 36 गड़ में देखने को मिल रही है। बीते करीब 7 वर्सों से यहां रेडियो पर एक लोगप्रियक कारकम का प्रसारण हो रहा है। जिसका नाम है हमर हाथी हमर गोट नाम सुनकर आपको लग सकता है कि रेडियो और हाथी का भला क्या कनेक्शन हो सकता है। लेकिन यही तो रेडियो की खुबी है। 36 गड़ में आकासवाने के चार केंद्रों अंबिकापूर, राइपूर, बिलासपूर और राइगड से हर शाम इस कारकम का प्रसारण होता है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि 36 गड़ के जंगल और उसके आसपास के इलाके में रहने वाले बड़े ध्यान से इस कारकम को सुनते हैं। और